कि दोस्तों आप सभी यहाँ पर टाइटल और थंबनेल को देख के आप यहाँ पर समझ ही चुके होंगे जो आज के यहाँ पर टॉपिक होने वाला है वो भाई यहाँ पर Snapmint की जो एप्लीकेशन होती है, इसमें जो आपके यहाँ पर तीन तारीख में ईएमआई यहाँ पर आपके यहाँ पर डिडक्ट होती है, उस ईएमआई के अगर भी आपके यहाँ पर BOUNCE हो जाती है या फिर आपके यहाँ पर जो ईएमआई होती है वो आपके यहाँ पर बैंक अकाउंट से कटी नहीं है और आपने यहाँ पर खुद से यहाँ पर पे करने की कोशिश की है या फिर आपने यहाँ पर खुद से पे कर दी है। काफ़ी बंदों का मेरे पास में मैसेज आया था, कमेंट आए थे कल ही के दिन यानी कि तीन तारीख के दिन कि भाई हमारे यहाँ पर ईएमआई बारह बजे तक नहीं कटी है, यानी कि आठ से नौ बजे तक नहीं कटी है, क्या हम उसको अपने खुद से यहाँ पर पे कर दें? उसके बाद में पे करने के बाद में क्या हमारे यहाँ पर अकाउंट से दोबारा से ईएमआई कटने वाली है? इन सभी डाउट को लेकर दोस्तों आज की इस वीडियो में आपको यहाँ पर बताने वाला हूँ कि भाई आपकी जो यहाँ पर ईएमआई BOUNCE होती है उसके ऊपर आपके ऊपर कितना यहाँ पर चार्जेस वगैरह लगेगा, कैसे भाई आपकी यहाँ पर ईएमआई BOUNCE होती है, अगर आपकी ईएमआई BOUNCE होती है तो भाई आपके ऊपर यहाँ पर कितना चार्जेस लगेगा, और भाई यहाँ पर दोस्तों आपको यहाँ पर अगर आपकी ईएमआई BOUNCE होती है आपके ऊपर कैसे चार्ज नहीं लगना है, वो भी दोस्तों आज की इस वीडियो में आपको यहाँ पर बताने वाला हूँ। और भाई आपकी यहाँ पर ईएमआई क्यों डिडक्ट नहीं हो पाई है आपके बैंक अकाउंट से, वो भी दोस्तों आज की इस वीडियो में आपको यहाँ पर बताने वाला हूँ। सारी जानकारी दोस्तों स्टेप बाय स्टेप आपको इसी वीडियो में आपको यहाँ पर मिल जाएगी। इसलिए दोस्तों आपको यहाँ पर एक ही काम करना है, वीडियो को एंड तक जरूर देखना है। वीडियो अच्छी लगी तो उसको एक लाइक कर देना है, चैनल पर नए हो तो दोस्तों यहाँ पर चैनल को सब्सक्राइब कर देना है, क्योंकि भाई यहाँ पर ऐसा कंटेंट आपको मिलता रहता है। विदाउट टाइम वेस्ट के वीडियो को स्टार्ट करते हैं। दोस्तों मैंने यहाँ पर एप्लीकेशन को यहाँ पर ओपन किया हुआ है Snapmint की, और जैसा कि आपको यहाँ पर पहले ही पता है कि भाई Snapmint की एप्लीकेशन को मैं यहाँ पर काफ़ी दिन से यहाँ पर यूज़ करता हूँ। और दोस्तों मैंने यहाँ पर पर्सनली काफ़ी इसके यहाँ पर प्रोडक्ट मैंने यहाँ पर बाय कर रखे हैं, जैसे कि आप यहाँ पर ऊपर की साइड में भी आप यहाँ पर देख पा रहे होंगे पे your EMI in advance, यानी कि जो मेरे यहाँ पर ईएमआई है वैसे तो यहाँ पर तीन तारीख में डिडक्ट हो चुकी है सत्ताईस सौ चार रुपये की। दो ईएमआई मेरी यहाँ पर चल रही थी, चल रही थी जो कि थी अट्ठाईस सौ कुछ रुपये की, जो कि मेरे यहाँ पर ईएमआई डिडक्ट हो चुकी है तीन तारीख में। अब भाई काफ़ी सारे बंदों की यहाँ पर जो ईएमआई होती है वो डिडक्ट नहीं हो पाती है, या तो उनके बैंक के कारण, या फिर वो यहाँ पर पेमेंट लेट डालते हैं उसके कारण, या फिर उनका यहाँ पर कोई बैंक में सर्वर में कोई यहाँ पर प्रॉब्लम होती है उसके कारण उनकी ईएमआई यहाँ पर डिडक्ट नहीं हो पाती है। वो काफ़ी यहाँ पर वेट करते हैं, काफ़ी परेशान होते हैं बंदे, काफ़ी सारे काफ़ी तरीके से परेशान होते हैं। और भी मेरे पास में काफ़ी बंदों का मैसेज भी आया है कि भाई हमारे यहाँ पर जो ईएमआई है वो तीन तारीख में हमारे यहाँ पर डिडक्ट नहीं हो पा रही, आठ नौ बजे तक मेरे पास में यहाँ पर मैसेज आए हैं। तो भाई मैं उनके लिए यहाँ पर बता देता हूँ, अगर भाई आपकी ईएमआई आपके यहाँ पर बैंक सर्वर बैंक प्रॉब्लम की वजह से अगर भाई आपकी ईएमआई यहाँ पर डिडक्ट नहीं हो पाती है तो, तो दोस्तों आपके ऊपर एक भी रुपया यहाँ पर चार्जेस का नहीं लगेगा। नेक्स्ट डे में दोस्तों आपके पास में यहाँ पर पे ना होगा, आपके पास में यहाँ पर ऑप्शन आ जाएगा।
वहाँ पर दोस्तों जाके आप अपनी ईएमआई को यहाँ पर पे नाउ पर क्लिक करके अपनी ईएमआई यहाँ पर पे कर सकते हो, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, आपके ऊपर एक भी रुपया चार्ज नहीं लगेगा। सेकंड प्रॉब्लम ये आती है कि भी आपकी यहाँ पर ईएमआई से तीन तारीख में है और तीन तारीख में आपके पास में यहाँ पर पे नाउ का ऑप्शन आ चुका है, तो वही उस केस में दोस्तों आपके यहाँ पर ईएमआई आपको यहाँ पर तीन तारीख में आपको यहाँ पर पे करनी है। आपके यहाँ पर दो दो ईएमआई नहीं कटेगी, नहीं डिडक्ट होगी। Snapmint की एप्लीकेशन दो दो ईएमआई नहीं काट सकती है आपके यहाँ पर। आपके अगर आपने यहाँ पर पे कर दिया तो भाई आपकी ईएमआई यहाँ पर आपके यहाँ पर बैंक अकाउंट से नहीं कट जाएगी। ये दोस्तों यहाँ पर Snapmint की गारंटी है। ये दोस्तों मैं यहाँ पर अपने एक्सपीरियंस से बोल रहा हूँ क्योंकि ये सभी के सभी यहाँ पर प्रॉब्लम मेरे पास में हो चुकी है। यहाँ पर अगर भाई आपकी ईएमआई BOUNCE होती है, आपके पास में पैसे नहीं है, किसी भी कारणवश BOUNCE होती है, जैसे कि आपके बैंक अकाउंट में पैसे नहीं है या फिर आपको यहाँ पर पे नहीं करनी है, तो भाई उस केस में दोस्तों आपके ऊपर कितने यहाँ पर चार्जेस लगने वाला है, तो भाई मैं उसके लिए आपको यहाँ पर बता दूँ, साढ़े सात सौ से आठ सौ रुपये तक आपको यहाँ पर चार्ज लगेगा। चार सौ रुपये तो इसका यहाँ पर BOUNCE चार्ज होता है और साढ़े तीन सौ रुपये कुछ एक चार्ज और होता है। साढ़े सात सौ से साढ़े आठ सौ रुपये तक दोस्तों आपके ऊपर यहाँ पर इसमें ईएमआई BOUNCE में यहाँ पर चार्ज लगेगा। वो दोस्तों आप यहाँ पर ईएमआई आप यहाँ पर दस दिन में कीजिए या फिर आप यहाँ पर पंद्रह दिन में कीजिए, चार्ज दोस्तों आपको यहाँ पर आठ सौ से नौ सौ रुपये आपका यहाँ पर लगने वाला है। तो भाई यहाँ पर काफ़ी सारे बंदों का डाउट था कि भाई हमारी ईएमआई कटी नहीं है, कब कटेगी, कैसे कटेगी। अगर भाई आपके पास में पे नाउ का ऑप्शन आ चुका है तो भाई उसको आप, आप यहाँ पर आज के दिन, आज के ही दिन दोस्तों उसको यहाँ पर पे कर दीजिए, या फिर दोस्तों कल के दिन अगर आपके पास में आ चुका था तो भाई आप यहाँ पर कल के दिन भी आप यहाँ पर इसको यहाँ पर पे कर सकते थे आसानी से। और भाई यहाँ पर दोस्तों काफ़ी सारे बंदों की यही प्रॉब्लम होती है कि भाई उनकी ईएमआई डिडक्ट नहीं हो पाती है, तो भाई मैंने आपको यहाँ पर बता दिया है। अगर आपकी ईएमआई आपके बैंक के कारण की वजह से आपके यहाँ पर डिडक्ट नहीं हो पाई है तो भाई आपके ऊपर एक भी रुपया यहाँ पर चार्जेस वगैरह नहीं लगेगा। अगर भाई आपने यहाँ पर खुद से BOUNCE की है, एक से दो दिन हो चुका है, तो भाई सात सौ से आठ सौ रुपये लगेंगे, वो भाई आप यहाँ पर देख सकते हो। पहली ईएमआई पर दोस्तों आपके यहाँ पर कोई भी आपका यहाँ पर सिविल स्कोर इफेक्ट नहीं किया जाएगा। दो ईएमआई तक भी आपका यहाँ पर पहले यहाँ पर कोई भी सिविल स्कोर इफेक्ट नहीं किया जाएगा। अगर भाई आप यहाँ पर रेगुलरली ऐसे करते हो तो भी आपकी यहाँ पर लिमिट ब्लॉक कर दी जाएगी। जैसे कि ऊपर की साइड में मैंने यहाँ पर जो लिमिट है यहाँ पर देख पा रहे होंगे, कुछ यहाँ पर मेरे पास में यहाँ पर लिमिट मिली हुई है, ये लिमिट आपके यहाँ पर ब्लॉक कर दी जाएगी और भाई आपकी जो ईएमआई है वो रेगुलरली चलती रहेगी। जैसे आप यहाँ पर ईएमआई कंप्लीट करते हो उसके बाद में आपको यहाँ पर एक भी यहाँ पर रुपए की आपको यहाँ पर लिमिट नहीं दी जाएगी। तो भाई Snapmint की एप्लीकेशन के रिगार्डिंग मैंने जो ईएमआई होती है उसके रिगार्डिंग मैंने आपको यहाँ पर बता दिया है। ये वीडियो थी दोस्तों, मैंने आपके लिए यहाँ पर बता दी है। वीडियो बना के आपके यहाँ पर काफ़ी सारे डाउट थे, मैंने आपके यहाँ पर क्लियर कर दिए हैं। I hope कि ये जानकारी आपको बहुत अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक कीजिए। अगर भाई अभी तक भी आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो भाई जल्दी जाकर इस चैनल को सब्सक्राइब जो कीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक टेक केयर, बाय।